हालो गाइस कैसे है आप मैं हूँ राकेश और आप देख रहे है टेकनिकल वरियर तो आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा आप कैसे पापजी मोबाइल में ग्रापिक सेटिंग को हाई कर सकते है यानि कि अगर आपका मूबाइल बैलेंस तक ही सापोर्ट करता है तो मेरे इस ट्रिक के अपलाई करने के बाद आप एजडि ग्रापिक्स में पापजी मोबाइल को खेल सकते है मेरे इस वीडियो को आन तक जरूर देखेगा क्योंकि मैं इस वीडियो में आपको स्टेप बाइस टेप बताऊंगा आप कैसे एजडि में गेम प्ले कर सकते है यानि कि आप कैसे पापजी मोबाइल में एजडि ओफ्शन को ओन कर सकते है तो मेरे इस वीडियो को थोड़ा सा भी स्कीप मत कीजिएगा तो फिर आपको कुछ समझ नहीं आएगा और आप इस सेटिंग को गलत एपलाई करोगे और आपका मोबाइल वार्क नहीं करेगा तो चलिए बीना टाइम वेस्ट किये शुरू करते हैं तो चलिए सबसे पहले मैं आपको मेरी मोबाइल में जो पापजी इंस्टल है उसे ओन करके दिखाता हूँ आपको तो मैंने पापजी ओन किया तो पापजी ओन होने के बाद पापजी मोबाइल का जो सेटिंग है उसको ओन करूंगा और फिर ग्रापिक्स में जाओंगा तो graphics पर जाने के बाद आप देख सकते हैं मैं balance पर क्लिक किया तो यह support किया लेकिन मैं HD पर क्लिक करूंगा तो यह दीखिए यह support नहीं कर रहा है इसका मतलब है मेरे mobile HD mode को support नहीं करता है तो मैं आपको आप दिखाऊंगा आप कैसे इस mobile में PUBG को खेल सकते है तो अगर आपका भी mobile HD को support नहीं करता है तो मेरे इस trick के बाद आपका भी mobile HD को support करेगा तो चलिए देखते हैं कौन सी हो trick सबसे पहले मैं PUBG को बंद कर दूँगा इसके लिए सबसे पहले आपको एक app डाउनलोड करना होगा तो चलिए डाउनलोड कर लेते हैं सबसे पहले प्लेश्टोर उपिन कीजिए प्लेश्टोर उपिन करने के बाद यह सर्च कीजिए जी एफेक्स टूल तो ए रहा हो एप्लिकेशन तो इसे इंस्टल कर लिजिए यह सिर्फ 2MB का है इंस्टल हो जाने के बाद इसे ओपेन करें तो इसको आपको allow पे किलिक करना है तो सबसे पहला जो option है select version ठीक है तो आपको ए वाले version को select करना है और अगर आप PUBG light को खेल रहे हैं तो तब आपको ए वाले option को click करना है ठीक है तो मैं इसको select कर लेता हूँ add आ गया है तो इसके बाद आप Resolution पे क्लिक कीजे यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको HD में क्लिक करना है ठीक है और दूसरा जो ऑप्षन है Graphics का तो आपको इसे Smooth पे क्लिक करना है और उसके बाद FPS तो FPS आपको 60 पे क्लिक करना है इससे आपको Smooth Gaming Experience होगा इसके बाद Texture Quality इसको आपको Low करना है इसके बाद Effect Quality इसको भी आपको Low करना है और बागी जो ऑप्षन है इसे मत छेडिये इसको ऐसे ही रहने दीजिए इसके बाद आपको Accept पे क्लिक करना है तो यह Add Show कर सकता है तो इसे Skip कर दीजिए तो आपको अब Run Game पे क्लिक करना होगा तो Run Game पे क्लिक करने के बाद PUBG आटोमेटिकली स्टार्ट हो जाएगा तो इसके बाद आप Game प्ले करिए और खेलिए तो आप देखेंगे आपको HD graphics मिल रहा है तो आप देख सकते हैं मेरे जो Frame Rate है गेम के वो Extreme पे है तो मैंने Extreme में Select किया था तो Extreme में हैं तो मैंने आपको जो सेटिंग दिखाया है ये सेटिंग सबसे बेस्ट है उन लोगों के लिए जीन का Mobile बहुत पुराना है और जीन के Mobile में HD सेटिंग सापोर्ट नहीं करता है तो आप इस सेटिंग को एपलाई कीजिए और HD में Game प्ले करिए तो एक बात का जरूर से ध्यान रखेगा अगर आपका Mobile का जो RAM है वो 2GB है तो आप इस सेटिंग को ही एपलाई कीजिए इस से उपर ना आ जाईए क्योंकि उससे आपका Mobile लैक कर सकता है और हीट हो सकता है तो मेरे दिखाया हुआ सेटिंग को ही आप एपलाई कीजिए तो थैंक्स पर वाचिंग अगर आपको ये सेटिंग पसंद आई तो मेरे वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा और अगर आपका कोई problem हुआ इसके related तो मेरे को comment section में जरूर बताएगा तो मैं आपको solution बता दूँगा तो मिलते हैं next वीडियो में